इन पांच तरह के बीजों को खा लो, हाथ दर्द, पैर दर्द, कमर दर्द, थकान, कमजोरी, calcium की कमी आपको 100 साल तक नहीं होगी और कभी जीवन में बुढ़ापा नहीं आएगा। आप 75 साल की उम्र में भी 26 साल के दिखाई देंगे, हमेशा स्वस्थ और चुस्ती फुर्ती वाले बने रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे चमत्कारी बीजों के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे, जिनका सेवन यदि आप हर रोज करते हैं तो आपको जीवन में कभी भी बुढ़ापा नहीं आएगा और आपको जीवन में कभी calcium की कमी नहीं होगी। दोस्तों 100 सालों तक या 150 सालों तक यदि आप जीते हैं तब भी आपको जीवन में कभी calcium की कमी नहीं होगी और ना ही आपके ऊपर कभी बुढ़ापा दिखाई देगा। दोस्तों आप हमेशा जवान बने रहेंगे। अब मैं आपको बताऊं कि बुढ़ापा कैसे नहीं आएगा। दोस्तों बुढ़ापा हमें बाहर से उम्र बढ़ने के कारण नहीं आता। दोस्तों हमें बुढ़ापा आता है हमारे अंदर शरीर की वजह से। जब हम अपने शरीर में कमजोरी को फील करते हैं तब हम कहते हैं कि अब तो हम बूढ़े हो गए। लेकिन दोस्तों इन बीजों का सेवन करने से आप ये बात कभी नहीं बोलेंगे। दोस्तों आप तहलका मचा देंगे, आपके अंदर सांड जैसी ताकत आ जाएगी और आपके शरीर की हर तरह की बीमारी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। आपके चेहरे पर तेज आ जाएगा, ग्लो आ जाएगा, आपके चेहरे पर कभी झुर्रियां दिखाई नहीं देंगी। ऐसे चमत्कारी हैं ये पांच बीज और इनका चमत्कारी सेवन। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इन पांचों बीजों के बारे में भी बताएंगे और इनके सही सेवन की विधि के बारे में भी बताएंगे और इस वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इन पांचों का आपने सेवन कैसे करना है, जिससे कि जो मैं बोल रहा हूं वो हो जाए, यानी आपको कभी calcium की कमी ना हो, आप हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे, निरोगी बने रहेंगे। दोस्तों चाहे आपको हार्ट ब्लॉकेज की समस्या हो या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो या आपको डायबिटीज की परेशानी हो या आपका motapa हो या आपको pet ke rog हो या आपकी हड्डियों की भयंकर कमजोरी आपके शरीर के अंदर हो या फिर आप कमजोर हो, दोस्तों ये नुस्खा हर तरह की बीमारियों में काम करेगा। ये बीज आपकी इन सब बीमारियों का इलाज कर देंगे और इसके साथ भी बहुत सारी बीमारियों का इलाज करेंगे। आपके शरीर की कमजोरी को जड़ से खत्म कर देंगे। आपको कभी हाथ दर्द, पैर दर्द, कमर दर्द, घुटनों, कंधे, कमर, हाथ, कलाई कहीं कभी दर्द नहीं होगा। ये दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। आपके शरीर की हड्डियां वज्र के समान मजबूत बन जाएंगी। आपको जीवन में कभी calcium की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों आपको कभी खून की कमी नहीं होगी और आपके शरीर के अंदर खून की सफाई भी हो जाएगी। आपको कभी pet ke rogo का सामना नहीं करना पड़ेगा। इन सब बीमारियों में ये बहुत अधिक चमत्कारी है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि ये चीजें है क्या। दोस्तों पहली जो इसमें मुख्य चीज है वो है दोस्तों methi dana. और दोस्तों methi dana के फायदों के बारे में तो आप जानते ही होंगे। दोस्तों यदि आप हमेशा जवान बने रहना चाहते हैं तब आपको methi dana को अपने जीवन में शामिल करना ही करना चाहिए, क्योंकि methi dana का सेवन बहुत अधिक चमत्कारी है और आपके शरीर को हर तरह की बीमारी से बचा कर रखता है। दोस्तों, methi dana पेट से लेकर दिल तक, चाहे आपको pet ke rog हो, दिल की बीमारियां हो, डायबिटीज की समस्या हो या कोई अन्य समस्या हो, आप हर तरह की बीमारी में इस methi dana का सेवन कर सकते हैं। ये बहुत अधिक चमत्कारी है। दोस्तों, चाहे आपके चेहरे को सुंदर बनाना हो या बालों को फिर से काला बनाना हो, हर बीमारी में methi dana काम आता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने methi dana का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, रात को सोते समय एक चम्मच methi dana लेकर एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह खाली पेट आपने इस methi dana को भी चबा चबा कर खा लेना है और इस पानी को भी पी लेना है। अब जानते हैं दूसरी चीज के बारे में। जो दूसरी इसमें मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों अलसी। और दोस्तों अलसी के बारे में तो आपने सुना ही होगा, क्योंकि अलसी वेजिटेरियन लोगों के लिए एक महा औषधि है। और दोस्तों अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आपको बहुत तरह की बीमारियों के इलाज में मदद करता है। दोस्तों, चाहे आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो या motapa बढ़ा हुआ हो, या आपको डायबिटीज का इलाज करना हो, या आपको पेट के रोगों से बचना हो, या कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचना हो, तब भी अलसी बहुत अधिक चमत्कारी है। तो आइए जानते हैं कि आपने अलसी का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, आपने करना क्या है कि एक चम्मच अलसी को लेकर रात भर एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पी लेना है और अलसी को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब जानते हैं तीसरी चीज के बारे में। दोस्तों, जो तीसरी चीज है वो है चिया सीड। दोस्तों, चिया सीड के फायदों के बारे में कौन नहीं जानता। हम सब जानते हैं कि चिया सीड हमारे लिए कितने फायदेमंद है, क्योंकि दोस्तों चिया सीड में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। इसलिए चिया सीड के जरिए आप अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। दोस्तों, चिया सीड के अंदर घुलनशील फाइबर होता है और अगर आप चिया बीज को थोड़ा गीला करते हैं तो आप उन्हें एक जेल में बदलता देखेंगे जो घुलनशील फाइबर है। घुलनशील फाइबर के बहुत सारे लाभ हैं। यह ब्लड शुगर को सही रखता है, यह आंत में अच्छे बैक्टीरिया को पनपने में मदद करता है और अगर आपको हड्डियों से जुड़ी कोई भी परेशानी है तब भी आपको चिया बीजों का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, चाहे आपको दिल की कोई बीमारी है या आपको अपनी हड्डियों को मजबूत बनाना है या फिर आपको डायबिटीज की समस्या है, आप इन सब बीमारियों में चिया बीजों का प्रयोग कर सकते हैं और चमत्कारिक रिजल्ट पा सकते हैं। दोस्तों, अपने शरीर को हमेशा जवान बनाए रख सकते हैं। अब जानते हैं कि आपने चिया बीजों का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक चम्मच चिया के बीज लेने हैं और रात भर इनको एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह खाली पेट ये जेल जैसा पदार्थ बन जाएगा। आपने सुबह खाली पेट इनको पी लेना है और इन बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको अपने शरीर में चमत्कारिक बदलाव दिखाई देंगे। दोस्तों, आपका पूरा शरीर बिल्कुल स्वस्थ बन जाएगा। अब जानते हैं अगली चीज के बारे में। दोस्तों, अगली जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों सफेद तिल। दोस्तों, तिल के फायदों के बारे में कौन नहीं जानता। यह विटामिन mineral, calcium, iron, magnesium, fibre, copper, zinc, protein आदि जैसे तत्वों से भरपूर है। दोस्तों, शरीर की बीमारियों के इलाज के लिए तिल बहुत अधिक फायदेमंद है। तिल में मौजूद मैग्नीशियम डायबिटीज होने की संभावना को दूर करता है। जिन्हें शुगर की बीमारी पहले से है उनके लिए तो तिल का सेवन बहुत अधिक चमत्कारी है। दोस्तों, तिल में पाए जाने वाला कैल्शियम, जिंक आदि हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत अधिक फायदेमंद है। और जो इसके अंदर फाइबर होता है, फाइबर होने की वजह से आपकी पाचन क्रिया बिल्कुल सही रहती है और आपको pet ke rogo का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, इसके अलावा ये शरीर में खून की कमी को दूर करता है और आपके चेहरे पर नया तेज लाता है। तो आपको सफेद तिलों का सेवन भी करना चाहिए। अब जानते हैं कि इनका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों, आपने करना क्या है, एक चम्मच सफेद तिल लेने हैं और इनको एक गिलास पानी या एक कटोरी पानी में भिगोकर रात भर के लिए रख देना है और सुबह खाली पेट आपने इस पानी को भी पी लेना है और इन तिलों को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब जानते हैं पांचवी चीज के बारे में, वो है दोस्तों कद्दू के बीज। दोस्तों, आ गई ना कद्दू का नाम सुनते ही हंसी। दोस्तों, हम छोटे बच्चों को प्यार से कद्दू कह देते हैं, लेकिन दोस्तों ये कद्दू के बीज बहुत अधिक चमत्कारी हैं। दोस्तों, हम कद्दू को बड़े हल्के में ले लेते हैं क्योंकि वो सस्ती सी सब्जी है, लेकिन दोस्तों जो उसके बीज हैं, प्रकृति ने इस गोल मटोल then में ऐसी चमत्कारी चीज दी है जो आपके शरीर की हर बीमारी का इलाज कर सकती है। दोस्तों, कद्दू के बीजों के बारे में कहा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति हर रोज इसके बीजों का सेवन करेगा तो उसको पूरे शरीर में कभी कोई भी रोग नहीं लगेगा, चाहे उसको शुगर की बीमारी हो, हार्ट ब्लॉकेज हो, दिल की बीमारियां हो, हड्डियों को मजबूत बनाना हो, हर तरह की बीमारी में ये कद्दू के बीज बहुत अधिक चमत्कारी हैं। अब जानते हैं कि इनका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों, आप कद्दू के बीजों को ऐसे भी चबाकर खा सकते हैं खाली पेट, बड़े मस्त लगते हैं, बड़े टेस्टी लगते हैं, या फिर आप इनका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। जैसे उसके लिए आपने करना क्या होगा कि एक से डेढ़ गिलास पानी को डालकर आग पर उबलने के लिए रखना है और उसमें एक मुट्ठी ताजा कद्दू के बीज डालने हैं और जब थोड़ी देर उबलने लगे तब उनको अच्छी तरह से मसल दें और फिर थोड़ी देर बाद गैस को बंद करके ठंडा होने पर हल्का गुनगुना यानी आप उनको उस पानी को भी पी ले और इन कद्दू के बीजों को भी चबा चबा कर खा लें। इससे आपको परफेक्ट फायदा मिलेगा। अब जानते हैं कि इन सब का सेवन आपने करना कैसे है। और दोस्तों, कद्दू के बीजों का सेवन भी आपने सुबह खाली पेट करना है। अब जानते हैं इन सब का सेवन आप करें कैसे। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक वीक के अंदर सिर्फ एक चीज का ही सेवन करना है। जैसे आपको मैंने जिस क्रम में बताई, पहले वीक methi dana, अगले वीक अलसी, अगले वीक चिया सीड, उससे अगले वीक सफेद तिल, उससे अगले वीक कद्दू के बीज, यानी आप एक वीक में सिर्फ एक चीज का सेवन करें। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आप हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। दोस्तों, कोई भी बीमारी आपके शरीर के आसपास नहीं आएगी। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन बीजों का सेवन शुरू कर दीजिए यदि आप स्वस्थ रहना चाहते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।